इस माफिया को मिट्टी में मिला देंगे। सरकार किसकी है?
नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। prayagraj में 24 फरवरी को बसपा विधायक राजू पाल हत्याकांड के मुख्य गवाह umesh pal की हुई हत्या मामले में बहुत बड़ा एक्शन हुआ है। यूपी पुलिस ने एक encounter में अतीक अहमद के खास गुर्गे दाहिना हाथ चालक अरबाज को मार गिराया है। ये जो encounter हुआ है वो धूमलगंज के इलाके में नेहरू पार्क के जंगल में हुआ है और उस बदमाश जो है मारा गया है। आपको बता दें कि सीएम योगी ने विधानसभा में ऐलान किया था कि जिसने भी इस घटनाक्रम को अंजाम दिया है उसे मिट्टी में मिला देंगे। सुनिए सीएम ने तब क्या कहा था।
तोड़ने का काम हमारी सरकार ने किया है। और फिर मैं कहता हूँ, इसी हाउस में कह रहा हूँ, इस माफिया को मिट्टी में मिला देंगे। सरकार किसकी है? सरकार किसकी है? गफलत में हो, जितने माफिया हैं इनको मिट्टी में मिलाने का काम करेंगे। अपराधी आपके हैं, अपराधी दूर कर अपराधी आपके हैं, ये चीजें नहीं हो सकती। अपराधी आपके हैं, नहीं सुनेंगे इनकी बात। ये तो आप जानते हैं।
योगी के रौद्र रूप से ही पता चल गया था कि यूपी पुलिस को इसमें सख्त एक्शन करना है और ऐसा एक्शन करना है कि पुश्ते याद रखें। और आज की कार्रवाई से क्लियर हो गया है कि किस तरीके का एक्शन होने जा रहा। अभी ये पहला encounter है। अब देखिए दूसरी वीडियो जिसमें कि अरबाज जो कि अतीक अहमद का चालक रहा है और इस जो हत्याकांड हुआ है उसमें भी क्रेटा गाड़ी जिससे बदमाश umesh pal का पीछा कर रहे थे यही अरबाज चला रहा था। अब देखिए कैसे इसका encounter हुआ, कैसे हॉस्पिटल। तो सीएम योगी के सख्त रुख को देखते हुए UP police, Prayagraj police, STF की अलग अलग टीमें बनाई गई है जो कई राज्यों में लगातार छापेमारी कर रही है। पुलिस को खुफिया सूचना मिली थी कि अरबाज जो है यहाँ से होकर गुजरने वाला है।
पुलिस ने जो है उसके बाद उस खुफिया सूचना पे काम किया और अरबाज को encounter में मार गिराया है। अब इंतज़ार है अगले एक्शन का कि जो भी इसमें शामिल हुए हैं उनका क्या हश्र होता है, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होती है। उधर एक टीम जो है अहमदाबाद के साबरमती जेल में जाने की तैयारी कर रही है ताकि अतीक से पूछताछ कर सके। इसको लेकर के जैसे अपडेट मिलेगा आपसे साझा करेंगे। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.